अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के advertisement है Population Department के जो खाली असामियाँ है उसके लिए। एक बात कहनी थी यहाँ पे, बहुत दिनों बाद वीडियो बनानी पड़ी, लेकिन इस दौरान मुझे कुछ मसाइल का सामना था, इसलिए उसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ। चलिए आपको जो है ये advertisement मैं इधर पढ़ा के समझाऊँगा कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, असामियाँ वगैरह ये चीज़ें कितने हैं इसमें। शुरू करते हैं। Office of the Project Director Establishment of 200 FWCs in Khyber Pakhtunkhwa 2022 to 23, 2020 से 23 तक ये कंट्रैक्ट बेस पे है, लेकिन आगे परमानेंट होने के चांसेस इसके है। Director General Population Welfare Government of Khyber Pakhtunkhwa. इसमें यहाँ पर application are invited from eligible candidate having domicile of Khyber Pakhtunkhwa except NMDs, मतलब न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स के अलावा ये आसामियाँ जो है इसके जो अजला नए ज़मशुदा है उन लोगों के लिए ये नहीं है। For the following project post purely on fixed pay on contractual basis as per project policy till project life under ADP scheme. और ADP scheme का नाम यही दिया गया, establishment of 200 family welfare centers in Khyber Pakhtunkhwa. ये 2020 से 2023 तक फैमिली वेलफेयर सेंटर जो है ये खोलना चाहता है गवर्नमेंट जो है, और ये Directorate General Population Welfare Department की तरफ से। Criteria for selection is shown against each post is under. आपने अगर अप्लाई करनी है और करना चाहते हैं, advertisement को समझना चाहते हैं तो को पूरा देखें तो आपको समझ आ जाएगा कि आप एलिजिबल है या इनएलिजिबल है। अगर आप एलिजिबल है तभी अप्लाई करें, इनएलिजिबल है तो भी आप अप्लाई ना करें। समझते हैं इसको। नंबर फर्स्ट पे फैमिली वेलफेयर वर्कर फीमेल के लिए ये इक्विवेलेंट टू BPS 9, मतलब ये तो फिक्स पे पे है, लेकिन इक्विवेलेंट टू BPS 9 है। नंबर ऑफ पोस्ट 200, इस 200 असामियों में से यहाँ पर आगे आ जाएगा। जोन जोनल तकसीम इसमें कुछ नहीं है, लेकिन टोटल 200 असामियाँ है। एज जो है 18 से 30 साल तक के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और डोमिसाइल Khyber Pakhtunkhwa, लेकिन न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट के लोग मैंने पहले बताया वो अप्लाई नहीं कर सकते। क्वालिफिकेशन के लिए at least second class secondary school certificate और equivalent qualification from recognized board and 2 years family welfare worker training course from regional training institute RTI Population Welfare Department. मतलब मैट्रिक के साथ आपके पास RTI department से एक साल फैमिली वेलफेयर वर्कर का ट्रेनिंग कोर्स, एक साल डिप्लोमा होना चाहिए। दूसरे नंबर पर फैमिली वेलफेयर असिस्टेंट मेल के लिए जो है ये भी 200 असामियाँ है। एज इसके लिए 18 से 30 साल इसके लिए भी है, और यही Khyber Pakhtunkhwa के लोग एक्सेप्ट मर्ज डिस्ट्रिक्ट जो है ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए शर्त है secondary school certificate from recognized board. इसके लिए कोई एक्सपीरियंस डिप्लोमा का शर्त नहीं रखा गया है, सिर्फ आपने मैट्रिक की हो, सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई first division, second division, third division कोई भी शर्त नहीं है, लेकिन मैट्रिक आपने पास किया हो तभी आप इसके लिए एलिजिबल है। BPS 7 है, इक्विवेलेंट टू BPS 7 है। फिर इसके बाद है थर्ड नंबर पे फैमिली वेलफेयर असिस्टेंट फीमेल के लिए फिर से इक्विवेलेंट टू BPS 7 और दो सौ असामियाँ है, अठारह से तीस साल तक के लोग एलिजिबल है। इसके लिए भी शर्त है secondary school certificate from recognise board. आपने मैट्रिक पास किया हो, फीमेल कैंडिडेट्स जो है बहनें वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आपका मैट्रिक क्लियर है किसी भी डिवीज़न में। उसके बाद चार नंबर पे आया मतलब हेल्पर फीमेल, ये बी पी एस तीन के बराबर है और ये भी दो सौ असामियाँ हैं, अठारह से पैंतीस साल तक के लोग इसके लिए एलिजिबल है और इसके लिए तालीमी शर्त है प्राइमरी पास। उसके बाद है चौकीदार बी पी एस तीन, इसका जो है बी पी एस तीन के बराबर है और ये भी दो सौ ही असामियाँ हैं। इसके लिए उम्र की हद है अठारह से पैंतीस साल और ये प्राइमरी पास हो। आगे चल के देखते हैं कैसे अप्लाई करनी है आपने। Recruitment will be made as per project policy of the government of Khyber Pakhtunkhwa. General age relaxation is not admissible as per project policy, therefore uh, over age, under age candidate shall not apply. लेकिन यहाँ पर एक बात है, जो लोग जो है हार्ड एरिया से ताल्लुक़ रखते हैं, जैसा कि मलाकंड डिवीज़न, तो उसके लिए three years to five years जो है रिलैक्सेशन मौजूद है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि एज रिलैक्सेशन कोई नहीं है, लेकिन ये यहाँ पर इन्होंने मेंशन नहीं किया हुआ है। एक नोटिफिकेशन आया था जिसमें ये शामिल किया गया था कि जो भी डिपार्टमेंट भर्तियाँ करे तो वो अपने उम्र का हद इतना रखे कि उसमें हार्ड एरियाज़ के लिए तीन से पाँच साल तक के रियायत की गुंजाइश मौजूद हो। तो आप इसके अलावा भी अगर आप जो है फ़र्ज़ करें serial number three family welfare assistant के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और अठारह से तीस साल तक का उम्र जो है इसमें आप नहीं आते, आपका उम्र तीस साल से ज़्यादा है, कम में तो नहीं होता, अठारह से कम साल का उम्र हो तो फिर आप नहीं कर सकते, अठारह साल का इंतज़ार करें। लेकिन अगर आप तीस साल से ऊपर हो गए, बत्तीस साल, तैंतीस साल, तो आप अपने लोकल डीसी ऑफिस जो है एडमिनिस्ट्रेशन, वहाँ से एज रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। मगर वो लोग जो हार्ड एरिया से ताल्लुक़ रखते हो, जैसा कि मलाकंड डिवीज़न और अजला जो है अपर चित्राल, लोअर चित्राल, अपर दीर, लोअर दीर, इस तरह स्वात, बुनेर, शांगला, ये लोग जो है ये एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं बाकायदा तौर पर तीन साल तक और पाँच साल तक भी कहीं ना कहीं मैंने देखा है कि एज रिलैक्सेशन मिली हुई है किसी न किसी को। उसके बाद शराइत में कुछ ख़ास नहीं है, नॉर्मली है जिस तरह दूसरे इश्तहारात में होते हैं, आपने पढ़ा होगा। अगर मैं यहाँ पढ़ूँ तो फिर टाइम बहुत ज़्यादा हो ज़ाया होगा, लेकिन चलते हैं कि कैसे अप्लाई करनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रोमन में तेरह नंबर पे application form and fee deposit slip may be downloaded obtained from the ATS official website. यहाँ पर एक वेबसाइट दिया गया है W W W dot A T S dot org dot P K, या आप विजिट करके या किसी भी करीबी इंटरनेट कैफ़े या नेट के दुकान में जाके वहाँ पर आप एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से हासिल कर सकते हैं। फिर उसके बाद कह रहे हैं fee is not transferable और रिफंडेबल। आपका फ़ी जो है आपने जो भी जमा किया अप्लाई करिए वो वापस नहीं होगा आपको। उसके बाद है attested copy of C N I C and two white background passport size photograph must be attached with application form. आपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ attested copy of C N I C अपने शनाख्ती कार्ड की अटेस्टेड कॉपी, मतलब जो कि class one officer B P S sixteen से ऊपर, सिक्सटीन सेवनटीन एटीन से अटेस्टेड हो वो, और उसके साथ ही दो तस्वीर लेकिन जिसका बैकग्राउंड वाइट हो। मतलब आमतौर पर जब हम दाखिला के लिए जो फॉर्म में तस्वीर लगाते हैं वो बैकग्राउंड जो है ब्लू होता है उसका, लेकिन यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आपने सफ़ेद बैकग्राउंड लगाना है। आपने फ़ोटोग्राफर जो उनको एक कहना है कि मेरे पिक्चर का बैकग्राउंड सफ़ेद आना चाहिए। उसके अलावा इसके बाद है form processing fees can be deposited online in HBL and Bank Al Habib country wide branches। आप कहीं भी किसी भी एच बी एल या बैंक अल हबीब के किसी भी ब्रांच में अपना स्लिप जो है वो जमा करा सकते हैं। उसके बाद कह रहे duly filled an application form along with original deposit slip, मतलब जो आपने पैसे जमा किए बैंक में, जो डिपॉजिट स्लिप वहाँ से आपको मिला, बैंक का स्टैंप लगा होगा जिस पे वो, और उसके साथ एप्लीकेशन फॉर्म। इसके अलावा किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये duly filled an application form along with original deposit slip। आपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सिर्फ अपना डिपॉजिट स्लिप ही जो पैसे आपने जमा किए वही अटैच करना है। उसके अलावा एन आई सी और तस्वीर के अलावा किसी भी हार्ड डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है। Should reach within twenty one days, मतलब ट्वेंटी वन डेज़ ये, ये इधर कह रहे हैं आपने तेरह जनवरी से पहले पहले ये अप्लाई करनी है। मतलब आप अगर courier service L C S, O C S, T C S से भेजनी हो तो हमेशा दो दिन पहले भेजें ताकि वो बर वक्त पहुँच सके। आपने याद ये रखना है कि तेरह जनवरी से पहले पहले आपने अप्लाई करनी है थ्रू एनी कुरियर सर्विस। अगर आपने पोस्ट ऑफिस से भेजनी हो तो फिर दो तीन चार दिन पहले भेजें ताकि वो बर वक्त पहुँच सके। यहाँ पर एड्रेस दिया गया है manager operations allied testing service, और एड्रेस इधर दिया गया है one seven one G street number thirty six sector F ten one Islamabad. For query और help dial zero five one two one five three five seven seven dash nine. आपको अगर कोई मालूमात लेनी हो तो इसी नंबर पे जो है आप कॉल करके हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा candidate submitting wrong information documents will be declare as default। आपने एप्लीकेशन फॉर्म बड़े एहतियात के साथ फिल करना है। ये यहाँ कह रहे कि कोई भी गलती हो तो वो आपकी अपनी गलती तसव्वुर की जाएगी, कोई भी करेक्शन का ऑप्शन जो है आपको नहीं दिया जाएगा और आप टेस्ट के लिए इनएलिजिबल तसव्वुर किए जाएंगे। यहाँ पर फिर एक ज़रूरी बात करें, candidate will be inform through S M S by A T S to download and print their roll number slip। मतलब जब टेस्ट डेट अनाउंस हो जाए तो फिर आपको ATS की तरफ से एक मैसेज भेज दिया जाएगा जिसमें आपको कहा जाएगा कि आप अपना रोल नंबर ATS के वेबसाइट से डाउनलोड करें, मतलब आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। यहाँ पर candidates are directed not to give port in converted mobile number। आपने अगर अपने सिम का नेटवर्क चेंज किया हो, कन्वर्ट किया हो, फ़र्ज़ करें मेरे पास जैज़ का सिम है वो मैंने जोंग पे कन्वर्ट किया, तो वो सिम आपने इसी फॉर्म में नहीं देना है क्योंकि उस पर ये मैसेज नहीं आएगा। फिर इसके अलावा ज़रूरी कोई बात नहीं रही मेरे ख़्याल में। आपने अगर आप इसके एलिजिबल है तो सबसे पहले कोशिश करें कि आप बर वक्त अप्लाई करें। उसके बाद तैयारी वगैरह कैसी करनी है इसके लिए जो भी मटेरियल ATS की वेबसाइट पे अपलोड हो जाए मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आप दूसरे दोस्त भी इससे मुस्तफ़ीद हो सके और अगर एलिजिबल है तो इसके लिए अप्लाई कर सके। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के इश्तहारात आप तक बआसानी और वक्त मिल सके। दुआ में याद रखें, मिलते हैं इंशाअल्लाह किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।